महलत की दम पर इंडस्ट्री में अपनी खास पहचान बनाना कोई दिपिका से सीखे दिपिका पादकोर बॉलिवुड का वो नाम जो 11 सालों से जबरदस्त राज कर रही है दिपिका पादगोर अपने टालेंट के दम पर बॉलिवुड में अपनी खास पहचान बना चुकी है और आलम ये है कि दिपिका का फिल्मों में होने का मतलब कलमे सुपर डुपर हिट होने की गैरेंटी दिपिका बहुत खुबसूरत है, दिपिका बहुत स्टाइलिश है, आज दिपिका दुलहन बन चुकी है रनवीर की दुलहन, आज दिपिका अपनी शादी को लेकर चर्च आऊंगे है दिपेका बॉलिवुड ही नहीं, हॉलिवुड में भी अपनी आक्टिंग के जोहर दिखा रही है हर बड़ा अक्टर उनके साथ काम करना चाहता है लेकिन आज हम आप को दिपेका नहीं, बलकि उनकी छोटी बहन अनीशा पादिकूर से मिलवाएंगे यानि की उनके बारे में बताएंगे, कुछ ऐसी बाते जो शायद आप जरूर जानना चाहते होंगे अगर आप दिपेका पादिकूर के फैन है दिपेका की बहन अनीशा पादिकूर उनसे 5 साल चोटी है 1990 में जन्मी अनीशा एक गोलफर है अनीशा बहुत टालेंटेट है और वो इंडियन लिवल पर भारत को रिप्रेजेंट करती है गोलफ में अनीशा का अपनी बेहन की तरह बॉलिवूड में आने का कोई इरादा नहीं था और ना ही है वो गोलफ में ही अपना करियर बना रही है अनीशा टैलेंट और ब्यूटी की पोफरक्ट एक्कूइशन है अनीशा की बढ़ाई माउंट कारमल कॉलेज से हुई गोलफ के अलावा अनीशा क्रुकेट, होकी, टेनिस और बैडमिंटन में भी हाथ आजमा रही है यानि की बहुत स्पोर्टी है अनीशा अपने पापा की तरहा अनीशा ने 12 साल की उम्र से ही गोलफ खेलना शुरू कर दिया था अनीशा के पता प्रकाश पादकूर खुद भी एक बैडमिंटन लेजेंड रही है उनी से इंस्पायर होकर उन्होंने गोलफ खेलना शुरू किया एक इंट्रव्यू में अनीशा ने बताया था कि उनकी फीवर्ट स्पोर्ट परसन साइना नहवाल है उन्होंने देविका के बारे में बात करते हुए कहा कि वो मेरी मा की तरह देखबाल करती है यानि कि देपिका पादगोर और अनीशा की अच्छी खासी बॉंडिंग है अज अ सिस्टर वो उनकी बहुत केर करती है उनका कहना है कि देपिका बहुत केरिंग और प्रोटेक्टिव है काम की वज़े से दोनों को मिलने का ज़्यादा वक्त नहीं मिलता लेकिन जब भी वो मिलते हैं बहुत क्वालिटी टाइम स्पेंड करती है देपिका के फिल्मों पर एक बार उन्होंने भूला था कि वो उनकी सभी फिल्में देखती है लेकिन उनकी ये जवानी है दिवानी और लव आजकल बहुत पसंद है इसके अलावा उन्हें लफंगे परिंदे पसंद आई थी अनीशा को देपिका की कॉक्टेल और कार्तिक कॉलिंग कार्तिक भी बहुत पसंद आई थी इतना ही नहीं जब अनीशा को देपिका की परफॉर्मेंस पसंद नहीं आती तो वो उन्हें बोल देती है जैसे अनिशा को देपिका की चिनने एक्स्प्रेस बिलकुल पसंद नहीं आई थी देपिका और अनिशा की परवरिश बैंगलूरू में हुई अपने अपने हुनर में माहिर ये दोनों बहने बहुत स्वादिश्ट खाना बनाती है देपिका समय मिलने पर अपने परिवार के साथ quality time spent करती है कई बॉलिवूड इवेंट में अनिशा देपिका के साथ नजर आती है दोनों की bond नहीं देखी जा सकती है देपिका और अनिशा दोनों ही अपनी अपनी फील्ड में खूब नाम कमा रही है स्पोर्स के क्षेत्र में अनिशा एक बड़ा नाम बन कर उभरी है तो देपिका पादिकोन बॉलिवूड का एक बेहतरी नाम है यानि की देपिका की तरह अनिशा भी है बेहर talented यह अलग बात है कि अनिशा स्पोर्स में अपना नाम कमा रही है फिलहाल इस वीडियो में इतना ही